तो हेलो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं होंडा एक्स ब्लेड बीए सेवन बाइक की और इस बाइक के क्या न्यू फीचर्स हैं वो आज आपके सामने हम शेयर करेंगे यदि आप हमारी यूटूब चैनल पर ने हैं तो आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको न्यू न्यू वीकल से समधित इंफोर्मेशन मिलती रहेगी तो सबसे पहले हम इसके प्राइज की बात कर लेते हैं एकलाक एकिस हजार रुपे तक की रेंज में आपको यह होंडा X-Blade BS7 बाइक मिल जाती है बात करेंगर हम इसके माईलेज की तो पचास किलोमीटर पर लीटर का आपको यह माईलेज परदान करवाती है और अगर हम इसके इंजन की बात करें तो 162.71 CC का इसमें आपको इंजन मिल जाता है और अगर हम इसके इंजन टाइप की बात करें तो 4E स्ट्रॉक BS4 इसमें आपको इंजन मिल जाता है इसकी backlight में आपको halogen bulbs मिल जाते हैं इसकी indicator में आपको halogen bulbs मिल जाते हैं single cylinder के साथ आपको ये bike मिल जाती है बात करें अगर हम इसके engine power की तो 13.8 PS से 8000 RPM तक जो इस bike का engine है वो power generate करता है और अगर हम इसके engine torque की बात करें तो 14.7 NM से 5500 RPM तक जो इस bike का engine है वो torque राप्त करता है front brake की बात करें तो उसमें आपको disc brake मिल जाती है rear brake की बात करें तो उसमें आपको disc brake मिल जाती है इसके meter console की बात करें तो इसमें आपको digital meter मिल जाता है जिसमें आपको neutral light, check engine light, indicator, signal दशाये जाते है बात करें अगर हम इसके fuel tank की तो 12.0L की इसमें आपको fuel tank की मिल जाती है और अगर हम इसके headlight की बात करें तो इसके headlight में आपको LED bulbs मिल जाते है DRL मिल जाता है इसके indicator में आपको hydrogen bulbs मिल जाते है बात करें अगर हम इसके body type की तो ये एक तरह से sports bike है और इसमें आपको ABS system मिल जाता है single channel के साथ speedometer की बात करें तो वो आपको digital मिल जाता है autometer की बात करें तो वो भी आपको digital मिल जाता है और अगर हम इसका tachometer की बात करें तो वो भी आपको digital मिल जाता है और trip meter की बात करें तो वो भी आपको इसमें digital मिल जाता है इसमें आपको sensor मिल जाते है, actuator मिल जाते है एक side stand मिल जाते है, एक double stand मिल जाते है इसमें आपको single cylinder के साथ आपको ये bike मिल जाती है cooling system की बात करें तो ये air cooled है valve पर cylinder की बात करें तो वो दो है starting type की बात करें तो kick और self दोनों आपको इस bike में मिल जाता है modification के तौर पर आप इसके headlight में high qualities वाले LED bulbs लगवा सकते हैं इसके indicator में लगवा सकते हैं high qualities वाले bulb बात करें अगर हम इसके fuel supply की तो इसमें fuel injection लगाया गया है clutch की बात करें तो multi plate weight clutch इसमें आपको मिल जाता है gearbox की बात करें तो 5 gears में आपको इबाइक मिल जाती है और अगर हम इसके बोर की बात करें तो 57.30 mm इसमें आपको बोर मिल जाता है stroke की बात करें तो 63.96 mm इसमें आपको stroke मिल जाता है additional लंबाई की बात करें तो 582 mm मिल जाती है लंबाई की बात करें तो 1013 mm मिले मिल धाती है तो 786 10 me this मैं आपको चोडाई मिल जाती यह हड की बात करें तो 160 mm इसमें आपको Ground Carlo Range मिल जाता है और अगर हम इसके वील बैस की बात करें तो 1347 mm इसमें आपको वील बैस मिल जाता है अगर ебीट की बात करें तो 144 kg इसमें आपको प्र्ब वेट मिल जाता है फ्रेंट ब्रेक डायमेटर की बात करें तो аемetra i बात करें अगर हम से के ऊच्मिक की नूल यह है और हम मिल जाते हैं और इसके और पिर उन थनीशन है आपको दकने और लुअ ital — टायर्स टायर्स तायर्स नूल जाते हैं नियु नियु फीचर्स के साथ आपको यह बाइक मिल जाती है इसमें आपको Bluetooth connectivity मिल जाती है USB भी चारजन मिल जाता है mobile चारजन मिल जाता है इसके fuel tank के उपर आपको E20 का symbol मिल जाता है यानि 80% petrol और 20% ethanol के साथ यह जो बाइक है वो चलती है इसकी आपको लंबी seat मिल जाती है new new colors new new features के साथ आपको यह बाइक मिल जाती है जो कि आपके लिए बहुत ही best है